तो इस लड़की ने कल जो है हमारे साथ बहुत गंदा प्रैंक किया है जिससे हम लोग सभी बहुत नराज ऐसे सिरियस्ली हम लोगों को नहीं पता था कि दोस्तों अर्मान मली की सेकेंड वाइफ वो कृतिका मले के स्टाइम पर ट्रोल्स के निशाने पर हैं उन्होंने जिस तरीके से अपनी प्रेगनेंसी का जूट बोला और लोगों के साथ एक प्रैंक किया उसके बाद जहां उनके चाहने वाले इस बात पर हस रहे हैं तो वही कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनने इतनी जादा नराजगी है कृतिका से कि वो कृतिका के बारे में उल्टी सीधी बाते कह रहे हैं दरसल हुआ ये था कि कृतिका ने हाल ही में अपनी सेकेंड प्रेगनेंसी का अनॉस्मेंट किया कृतिका मलिक ने बताया कि वो मा बनने वाली जब कृतिका मलिक ने देखा कि लोग जादा ही सीरियस हो रहे हैं उन्हें बहुत सारी बेस्ट विशिज़ दे रहे हैं ऐसे में फाइनली जब कृतिका को इस बात का एसास हुआ तो उन्होंने पायल और आर्मान के सामने इस बात को रिवील किया कि उन्होंने जो कुछ भी हैं ऐसे वें उनका जूट हो या फिर कोई सच उसका सीधा सीधा असार उनके फैंस के ऊपर पड़ता है अब जब कृतिका मली को रिग्रेट हो रहा है इस बात पर कि उनों ने आकर फैंस के साथ इतनी बड़ी बात को शेर किया जो कि बिल्कुल जूटती ऐसे में हर व्लॉग करती हूँ कृतिका ने जो भी चीज दे कही वो मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत है कृतिका को लोगों के बारे में सोचना चाहिए जिनके घर में बच्चा कभी हो नहीं पाता है जो माई खंसीव नहीं कर पाती है अब जिस तरीक के से कृतिका इस हम्ज़क बनाती नजर आई उसके बाद अर्मान और पायल, दोनों करुतिका से नराज नज़र आये, और शाल ही में पायल, ने भी इस बात को रिवील किया, कि अगर आपको लग रहा हो, इस प्रैंक में, अर्मान और मैं शामिल हैं, तो ऐसका भी कुल priorities, कृतिका ने बिल्कुल भी मुझे इस बारे में नहीं बताया था कि वो प्राइम कर रही है और ऐसा मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था और जब कृतिका ने इस बात को रिवीयल किया कि ये सब को जूट है तो मैंने उसे बहुत डाटा पायल अपने इस व्लाग में ये भी क्याती नज़राई है कि कृतिका को इस बात के लिए रिग्रेट है कि उन्होंने जूट बोला है ऐसे मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि इसकी बच्चा बुद्धी है इसे माफ कर दीजी अब कृतिका ने ये सब कुस तो बहुत मजाग में किया था लेकिन फ्रैंस ने इसे बहुत जादा सीरिस ले लिया क्योंकि सबी लोग बहुत खुश हो गए थे कि चलो आर्मान के घर में एक और बच्चा आने वाला है लेकिन कृतिका का ये जूट बोलना कुछ लोगों को इतना जादा नागवार गुजरा के लोगों ने कृतिका को बहुत जादा बदवाएं देनी तक शुरू कर दी अब इतनी सारे नेगटिव कॉमेंट किया जा रहे हैं सोशल मीडिया पर तो ऐसे में पायल और कृतिका का एक साथ व्लोग तो बनाना बनता है ऐसे में बहुत सारे कॉमेंट लिये गए अपने इस व्लोग के अंदर और पायलो कृतिका ने उन सबी लोगों से माफी माँगी जो कि उनसे बहुत जादा पॉसनली कनेक्ट करते हैं और जिनने इस बात का बुरा लगा कि कृतिका ने इतना बड़ा जूट उनके साथ बोला इतना बड़ा प्राइंग किया कल पूरो दिन कृतिका मलिक लोगों के निशाने पर रही कृतिका को लेकर लोगों ने बहुत नेगेटिव कॉमेंट की और ये तक कहा कि तुम्हें शरम नहीं आती है तुम प्रिग्नेंसी का मज़ाग बनाती हो तुम लोगों से इतना जू पूस्क्राइब नहीं क्या तो कर लीजी आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक केजिए बॉलिवुजे टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रही फिल्म इपीट